अगली ख़वर में बात करते हैं टार्सी के जहां एक वक्त को कपड़े उतार कर और चप्पल जूते की माला पहना कर जुलूस निकाला गया जुलूस में बकाईदाट डीजे भी लगाया गया युवक के मुब और सिरफ गोवर लगा कर पूरे गाओं में खुमाया गया युवक की गलती सिर्फ इतनी थी कि वह अपनी पतनी को लेने ससुराल पहुचा था तो ससुर और साले ने कपड़े उतरबा कर मार पीट की जुलूस का वीडियो सामने आया है नर्वदापुरम जिले के माखन नगर छेत्र के एक गाउं के रहने वाले 30 साल की युवक ने पत्रोटा थाने में सिकायत दर्ज कराई है ASI MS भट्टी ने बताया कि अपनी पत्नी को लेने ससुराल पहुँचे युवक की साले ससुर ने पिटाई की फिर रिस्तेदार सरपंच और गाउं के एक युवक ने उसे जूते चपल की माला कहनाई दीजे बुला कर गाउं में जुलूस निकाला इस दौरां ससुराल वाले उसे लाठियों से पीटते रहें पुलिस ने तेन आरोपियों पर मामलाग दर्ज किया है पुलिस का कहना है कि आरोपियों को जल्द गिरफतार कर दिया जाएगा पीडित ने बताया 8 दिसंबर 2021 उसकी साधी इटारसी थाने के पत्थ रोटा छेत्र में एक गाउं की युवती से हुई थी साधी के बाद वह नर्सिंग की ट्रेनिंग कर रही थी इसी बीच नर्सिंग कॉलेज की माननेतार रद्ध हो गई जिसके बाद वह माई के चली गई वहां से वापस ही नहीं आ रही थी 2 अक्टूबर को पत्नी को फोन कर ससुराल आने की सूचना दी मंगल बार रात को वह उसे लेने पहुचा यहां ससुराल वालों ने उसे भेजने से मना कर दिया उनका कहना था कि तुम बेटी को ठीक से नहीं रखते हो जब उसने पत्नी को भेजने की जित की तो ससुराल वाले भढ़क गये साले ससुर ने उसके साथ मार पीट कर दी गाली गलोज करते हुए हाथ मात कर उसके कबड़े उताग दिये अब धेश प्रताप सिंग एडिशनल S.P. नर्वदा पूरम ने बताया कि विवेक नाम का युवक माखन नगर का रहने वाला है युवक की पत्रोटा थाना छेतर के एक गाउ में ससुराल है कुछ समय पहले पत्नी पढ़ाई को लेकर कॉलेज में विवाद हुआ था जिसके बाद वहमाई के चरी गई थी युवक पत्नी से बात करने के बाद उसे ससुराल लेने पहुचा था जहां ससुर साले और परजनों ने युवक के हाथ बांदिये पैंट शर्ट उतार कर जूतों की माला पहना कर गाउ में घुवाया सुचना मिलने के बाद पुलिस ने तदकाल मामला दर्च किया है